हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
बाड़मेर में तालाब में नहा रहे तीनों बच्चों की मौत, गांव में मातम। मानसून की पहली बारिश से बॉर्डर इलाके में तालाब लबालब हो गए हैं। ऐसे में रविवार को बाड़मेर में तालाब में नहाने उतरे छह बच्चों में से तीन की मौत हो गई और एक गंभीर घायल हुआ, जिसे जिला अस्पताल में भर्ती करवाया गया। बताया जा रहा है कि मृतक व घायल बच्चे कांग्रेस जिला अध्यक्ष फतेह खान के परिवार से हैं। ये घटना रामसर थाना क्षेत्र के सेलाऊ गाँव में रविवार शाम छह बजे के करीब की है। पिछले दो दिनों से हुई बारिश से आसपास के इलाकों में पानी भर गया। ऐसे में रविवार शाम को छह बच्चे तालाब में नहाने उतरे थे। सेलाऊ निवासी निजाम खान ने बताया कि तालाब के पानी में तीन बच्चे डूबने से मौत हो गई। इस हादसे में कांग्रेस जिला अध्यक्ष फतेह मोहम्मद का पोता शहीद उम्र 12, मुराद खान, सोहेल उम्र 12, पुत्र शोबदार, आसिफ खान उम्र 11, पुत्र हसन खान की मौत हो गई। वहीं जावेद उम्र 10 साल, पुत्र शोबदार गंभीर रूप से घायल हुआ। पुलिस ने बताया कि पानी में दलदल होने के कारण चारों बच्चे डूबने लगे। अन्य बच्चों ने परिवार के सदस्यों और ग्रामीणों को बुलाया। लोगों ने चारों बच्चों को बाहर निकाला। गाँव के लोग आनन फानन में बच्चों को गागरिया अस्पताल ले गए। वहां पर तीन बच्चों ने दम तोड़ दिया और एक गंभीर घायल बच्चे को जिला अस्पताल रेफर कर दिया गया। रामसर थाना अधिकारी सही राम के मुताबिक तीन बच्चों की मौत हुई है, एक गंभीर घायल है जिसे बाड़मेर रेफर किया गया है। मृतक के परिजनों ने किसी प्रकार की रिपोर्ट नहीं दी है। पुलिस ने जांच पड़ताल शुरू कर दी है। बॉर्डर के इलाके में मानसून की बारिश के बाद तालाब पानी से भर गए थे। रविवार को सुबह से गर्मी और उमस से हाल बेहाल हो रहा था। स्कूल की छुट्टी होने के कारण सेलाव गांव के बच्चे तालाब में नहाने के लिए उतरे। तालाब में ज्यादा पानी होने और दलदल होने के चलते उसमें फंस गए। दो तीन बच्चों ने गांव व परिवार के सदस्यों को जाकर बुलाया, तब जाकर ग्रामीणों की मदद से बच्चों को बाहर निकाला गया। मिली जानकारी के मुताबिक चारों बच्चे कांग्रेस जिला अध्यक्ष फतेह खान के रिश्तेदार हैं। वहीं शहीद पुत्र मुराद खान रिश्ते में पोता लगता है। तालाब की मिट्टी चिकनी होने के कारण तालाब में वो बच्चे फंस गए थे। जागरूक टीवी के लिए बाड़मेर से ठाकरा राम मेघवाल की रिपोर्ट।